आदन्य प्रधान मंत्र जी, नमस्कार, मेरा नम मधुमिता सेन गुपता है, मेरा बेटा कक्षा नवी का छात्र है, महोदे, पहले मेरा बेटा पढ़ाई में बहुत अच्छा था, टीचर्स अप्रिशेट करते थे, लेकिन अभी कुछ समय से, ओनलाइन गेम्स की तरफ उसका पढ़ाई पर फरक पढ़ रहा है, मैंने उसे बहुत समझाने की कोशिश की है, लेकिन मुझे लगता है मैं असफल हूँ, कृप्या मेरा मार्क दर्शन कीजिए, कि मैं इस स्थिती को कैसे समालू, धन्यवाद, पारिनी, कृप्या इस पर अपने विचार प्रकट करें, यह पबजी वाला है क्या, यह तो फ्रेंट लाइन वाला होगा, यह समस्या भी हैं, समाधान भी है, हम यह चाहें कि हमारे बच्चे टक्नलोजी से दूर चले जाएं, फिर तो वो एक प्रकार से, अपने सारी जिंदिगी से प्रकार से पीछे की तरब जाना शुरू होगा, और इसलिए उसको यह टक्नलोजी के समन में प्रोच्साहित करना चाहिए, लेकिन उस टक्नलोजी का क्या उप्योग करता है, क्या टक्नलोजी उसको रोबोट बना रही है क्या, या इंसान बना रही है, अगर माबाप थोड़ी रूची ले, कभी खाना खाते समय चर्चा करे, टक्नलोजी की, बताईए भई, इन दिनों क्या चल रहा है, टक्नलोजी के ख्षेतर में क्या नाया आया है, किस परकार के नईने एप्स आये हैं, उसमें क्या होता है, तो इस बच्चे को लगेगा, कि मैं जो कर रहा हूँ, मेरे बाबाप हो सकता है, मेरी मदद करेंगे, तो पहला काम तो, आप किसो को रोग ने, मैं देख रहा हूँ, यहां करीब करीब हर एक के हाथ में मुबाइल फोन है, हो सकता है, कुछ लोग यहां प्रदान मंदिर के कारकम में होंगे, लेकिन कोशिश करते होंगे, दोस्त को बताने के लिए, मैं यहां बैठा हूँ, इससे क्या होता है, धीरे धीरे हम सिकूरते चले जा रहे हैं, टेकनलोजी, हमें अगर सिकूर देती है, हमें नेरो बना देती है, हमारी सोच भी बड़ी नेरो बन जाती है, तो शायद हमें जीवन को बहुत बड़ा नुक्षान होगा, टेकनलोजी का उप्योग हमारे एक्सपांसन सिर्ट के लिए होना चाहिए, मेरे विस्तार के लिए होना चाहिए, और इसके लिए टीचर्स ने भी बार बार इन विशों की चर्चा करते रहना चाहिए